गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हो बेटा आप सभी? I hope आप सभी ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो बेटा जैसा कि आपको पता है कि हमने पिछली क्लासेस में आपके लिए इंट्रोडक्शन दिया था किसके बारे में? वर्क के बारे में। किसके बारे में था बेटा हमारा? वर्क के बारे में। तो आज की हम क्लास करने वाले हैं बेटा वर्क की ही होगी, ठीक है बेटा। तो आप सबसे पहले भी इस चीज़ को समझने की कोशिश करें जो मैं आप लोगों को अब समझा रहा हूँ। तो डियर स्टूडेंट्स, कल मैंने वर्क के बारे में क्या बताया था? वर्क के बारे में ये चीज़ बताई थी कि जैसे मान लो ये हमारे पास में कोई सरफेस है और ये हमारी कोई बॉडी है बेटा। अगर मान लो इस पर मैं कांस्टेंट फोर्स लगा रहा हूँ, मतलब कांस्टेंट फोर्स है। कांस्टेंट फोर्स का मतलब आप जानते होंगे कि फोर्स का जो मैग्नीट्यूड है वो कंटिन्यूसली कैसा रहता है डियर स्टूडेंट्स? सेम है। कैसा है बेटा? सेम, ठीक है। और अब मैंने इस पर कांस्टेंट फोर्स लगाया और डियर स्टूडेंट्स अगर ये बॉडी डिस्प्लेस करती है, क्या करती है बेटा? बॉडी अगर डिस्प्लेस हो जाती है in the direction of the force, in the direction of constant force अगर बॉडी डिस्प्लेस होती है तो डियर स्टूडेंट्स वो डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल करेगी एस। तो जो हम इनका जो प्रोडक्ट जो आता है, कांस्टेंट फोर्स का जो प्रोडक्ट जो आता है, ठीक है बेटा, कांस्टेंट फोर्स इनटू में डियर स्टूडेंट्स क्या बेटा, इनटू में डिस्प्लेसमेंट, इनका जो प्रोडक्ट जो होता है वो डियर स्टूडेंट्स किसके बराबर होता है? अमाउंट ऑफ वर्क डन के क्या होता है, बराबर होता है। तो W is equal to F into में S, ये चीज़ें मैंने आप लोगों को कल समझाई थी, ठीक है बेटा। The constant force should be applied in the direction of किसके बेटा, in the direction of the moving body या in the direction of the displacement, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। ये चीज़ बहुत ही ज़रूरी है, इनमें से दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई होना ज़रूरी है। अगर हम किसी फोर्स के द्वारा अगर हम वर्क डन कर रहे हैं तो बेटा वहाँ पर दोनों कंडीशन को ओबे होना बहुत ही ज़रूरी है, मतलब फोर्स भी होना ज़रूरी है और क्या डियर स्टूडेंट डिस्प्लेसमेंट भी होना क्या है, ज़रूरी है। जैसे मान लो ये कोई हमारे पास में एक वॉल है, ठीक है, और इस पर मैं लगा रहा हूँ फोर्स लगा रहा हूँ बेटा, और ये वॉल मूव नहीं कर रही, इसका मतलब यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट जीरो है। अगर यहाँ डिस्प्लेसमेंट जीरो है तो वर्क डन क्या आ जाएगा बेटा, फोर्स मैंने लगाया टेन न्यूटन का फोर्स लगाया, ठीक है बेटा, क्या लगाया, टेन न्यूटन का, ठीक है बेटा। दूसरा अब क्या हुआ बेटा इसके अंदर, W is equal to force ten newton displacement zero, तो बेटा वर्क डन क्या हो गया, जीरो हो गया, ठीक है डियर स्टूडेंट्स, ठीक है। अब दूसरा ये हो सकता है कि डियर स्टूडेंट्स जैसे मान लो कोई बॉडी कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रही है, ठीक है बेटा, क्या कर रही है बेटा, कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रही है, ठीक है, बॉडी is moving we, और ये वी कैसी है बेटा, कांस्टेंट वेलोसिटी है।
अगर डियर स्टूडेंट्स वेलोसिटी अगर कांस्टेंट है, अगर डियर स्टूडेंट्स अगर वेलोसिटी कांस्टेंट होती है तो वहाँ पर अप्लाइड जो फोर्स जो होता है, अप्लाइड जो फोर्स जो होता है डियर स्टूडेंट ज़ीरो है और यहाँ डिस्प्लेसमेंट भी है। बट अगर मैं यहाँ से मल्टीप्लाई करूँगा फोर्स, अप्लाइड फोर्स इनटू में डिस्प्लेसमेंट, तो W is equal to applied force तो ज़ीरो है, जबकि बॉडी के अंदर क्या है बेटा डिस्प्लेसमेंट है, तो वर्क डन क्या आ गया डियर स्टूडेंट्स, ज़ीरो आ गया। तो वर्क डन कब होता है? वर्क डन तब होता है डियर स्टूडेंट जब हम किसी बॉडी पर फोर्स लगाते हैं और उस बॉडी के अंदर क्या प्रोड्यूस होती है, डिस्प्लेसमेंट प्रोड्यूस होती है। ठीक है बेटा, ठीक है। और कल मैंने आपको एक रिलेशन और समझाया था डियर स्टूडेंट्स, एक रिलेशन क्या बताया था बेटा मैंने आप लोगों को, एक रिलेशन ये बताया था कि बेटा क्लास में ही मैंने ये चीज़ समझाई थी और कुछ सेक्शनों को मैंने समझा भी रखा है कि वन न्यूटन बराबर किसके होता है, टेन की पावर फाइव डाइन के बराबर है, मतलब डाइन सीजीएस यूनिट फोर्स है और newton SI unit of force है। तो जूल, वन जूल बराबर किसके है, आपको मैंने बताया था वन जूल बराबर होता है वन न्यूटन इंटू में किसके होता है, वन मीटर के। जैसे मान लो ये कोई बॉडी है, इस पर मैंने फोर्स लगा दिया वन न्यूटन, ठीक है बेटा, और बॉडी के अंदर डिस्प्लेसमेंट कितनी प्रोड्यूस हुई बेटा, वन मीटर अगर डिस्प्लेसमेंट प्रोड्यूस हो रही है, कितने मीटर डिस्प्लेसमेंट प्रोड्यूस हो रही है बेटा, वन मीटर अगर डिस्प्लेसमेंट है, तो यहाँ पर जो वर्क डन जो आएगा वो कितने जूल का होगा बेटा, वन जूल का वर्क डन है। तो वन जूल किसके बराबर है बेटा, अभी लिखा था मैंने वन न्यूटन इंटू में किसके बराबर है, वन न्यूटन इंटू में वन मीटर के बराबर है वन जूल। और वन न्यूटन की वैल्यू मैंने क्या बताई थी बेटा डाइन में, ये सीजीएस है, ये सीजीएस यूनिट है, और ये क्या है डियर स्टूडेंट्स, एसआई यूनिट है, क्या है, एसआई यूनिट है, ठीक है बेटा। तो अब देखो one joule is equal to one newton, one newton मतलब न्यूटन को डाइन में कन्वर्ट कर दिया, मतलब सीजीएस यूनिट में कन्वर्ट कर दिया, टेन की पावर फाइव डाइन इंटू मीटर को मुझे सेंटीमीटर में बदलना पड़ेगा, तो क्या लगाना पड़ेगा बेटा, हंड्रेड सेंटीमीटर। तो one joule is equal to, joule को जे से दिखा सकते हैं हम, किसे दिखा सकते हैं, जे से। तो one joule is equal to, तो ये कितना हो जाएगा बेटा, टेन की पावर, ये वन टू दो जीरो है और यहाँ पाँच है, तो टेन की पावर कितना आ गया, सेवन डाइन सेंटीमीटर आ गया। तो वन जूल बराबर में आ गया बेटा टेन की पावर सेवन डाइन सेंटीमीटर। मैंने कल बताया था कि डाइन जो सेंटीमीटर है वो हमारा क्या है बेटा, अर्ग के बराबर होता है। किसके बराबर होता है, अर्ग के बराबर होता है डियर स्टूडेंट्स, ठीक है बेटा। तो वन जूल बराबर टेन की पावर सेवन अर्ग के बराबर होगा, ध्यान रखें इस चीज को, न्यूमेरिकल में आप लोगों का हेल्पफुल करेगा बेटा, ठीक है, ठीक है बेटा। और अब मैं आ जाता हूं, एक इंपॉर्टेंट थिंग्स बताने जा रहा हूं, आप लोग इस चीज को ध्यान से समझेंगे। इसमें क्या हो रहा है, इस वाले केस में क्या है कि बेटा जो कांस्टेंट जो फोर्स है, कांस्टेंट फोर्स When a constant force, when a constant force is applied, when a constant force applied in the direction, in the direction of motion of moving body, motion of moving body, तो डियर स्टूडेंट जो एंगल जो होगा फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में क्या होगा बेटा, एंगल। एंगल को हम दिखाएँगे बेटा थीटा से बोलेंगे, एंगल को हम बोलते हैं थीटा, थीटा बोलते हैं, थीटा, थीटा बोल सकते हैं, कुछ भी बोल दो, थीटा होता है। और ये कितने डिग्री का है, जीरो डिग्री का है। तो अब हम पढ़ने वाले हैं कि अगर मान लो मैं फोर्स लगा देता हूं किसी बॉडी पर, मान लो मैं एक फोर्स लगा रहा हूं, अब ध्यान सुनना इस चीज को। देखो अगर मान लो मैं किसी बॉडी पर फोर्स इस तरीके से लगा रहा हूं, जैसे मान लीजिए कि ये कोई बॉडी है, ठीक है बेटा, और इस वाली बॉडी पर डियर स्टूडेंट्स मैं लगा रहा हूं एक फोर्स लगा रहा हूं, एफ फोर्स लगा रहा हूं, ठीक है बेटा। और डियर स्टूडेंट्स ये बॉडी डिस्प्लेस कर रही है इधर डायरेक्शन के अंदर, तो मान लेते हैं कि एट एनी इंस्टेंट पर जो बॉडी जो है वो कितनी डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल करती है बेटा, एस डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल करती है, ठीक है बेटा। इसका मतलब हमने जो फोर्स जो लगाया, अब सोच रहे सर ये क्या चढ़ा दिया आपने, ये वेक्टर है जो मैंने आपको दिखाया है, ये वेक्टर है, ये वेक्टर को रिप्रेजेंट करता है कि फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। और फो ये डिस्प्लेसमेंट है, ये डिस्प्लेसमेंट प्रोड्यूस हो रही है, इतनी डिस्प्लेसमेंट प्रोड्यूस हो रही है इस वाली बॉडी के अंदर जो मैंने ये दिखाई है, इतनी डिस्प्लेसमेंट प्रोड्यूस है बेटा, ठीक है। तो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच का जो एंगल जो होता है ना, ये एंगल मैंने माना है थीटा, ये एंगल है, मतलब मैं लिख सकता हूं कि theta is the angle, theta is the angle between the applied force, applied force into में dear, uh, applied force and into नहीं एंड डिस्प्लेसमेंट, एंड डिस्प्लेसमेंट है डियर स्टूडेंट्स, ठीक है। अब मैंने अभी आपको बताया था कि फोर्स वो डिस्प्लेसमेंट, अ, इधर डायरेक्शन में प्रोड्यूस हो रही है, भाई डिस्प्लेसमेंट तो इधर डायरेक्शन में प्रोड्यूस हुई, डायरेक्शन तो डिस्प्लेसमेंट की इधर की तरफ है, बट बॉडी पर फोर्स इधर की तरफ लग रहा है, ठीक है। तो वर्क डन जो होगा, वर्क डन जो होगा फोर्स के द्वारा, अभी मैंने बताया था वर्क डन के फॉर्मूले में क्या बताया था कि वर्क डन के अंदर जो कांस्टेंट जो फोर्स जो होता है और डिस्प्लेसमेंट जो होती है ना, जो कांस्टेंट जो फोर्स जो होता है वो हमेशा किसकी डायरेक्शन के अलोंग होता है बेटा, डायरेक्शन ऑफ मूविंग बॉडी के होता है कांस्टेंट फोर्स, तभी हम work done by a force consider करके चलते हैं। तो work done by a force जो होगा वो होगा constant force is applied in the direction of displacement of moving body. But यहां पर क्या हो रहा है डियर स्टूडेंट्स, यहां फोर्स भी लग रहा है डिस्प्लेसमेंट भी हो रही है। बट अभी मैंने क्या बताया था कि वर्क डन के लिए फोर्स लगना चाहिए in the direction of displacement of moving body, but यहाँ लग रहा है एट एनी एंगल से। तो फिजिक्स में यहाँ पर एक चीज डिफाइन की जाती है, कंपोनेंट्स डिफाइन किए जाते हैं बेटा। क्या डिफाइन किए जाते हैं? रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स डिफाइन किए जाते हैं, रेक्टेंगुलर कंपोनेंट। और ध्यान रखना रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स हमेशा वेक्टर क्वांटिटी के होते हैं। किसके होते हैं? वेक्टर क्वांटिटी के। और ये वेक्टर ये तभी होते हैं, ये कंपोनेंट भी तभी बनते हैं when a vector quantity, when a vector quantity, vector quantity is inclined, is inclined, inclined at an angle, at an angle in a plane, when a body is inclined at an angle in a plane, in a plane. तो ये पेपर का प्लेन है, ये पेपर का प्लेन हो गया जो मेरा कितना, ये पे, प्लेन ऑफ पेपर है। और vector quantity plane of paper के साथ में एंगल कितना बना रही है बेटा? थीटा एंगल बना रही है। तो फिजिक्स में ध्यान रखना है, एस उसके लिए हम उसके दो इफेक्ट कंसीडर करके चलते हैं। एक तो उस फोर्स का, एक उस फोर्स का क्या मानते हैं बेटा? हॉरिजॉन्टल इफेक्ट मान के चलते हैं, और एक मान के चलते हैं डियर स्टूडेंट्स क्या मान के चलते हैं? वर्टिकल इफेक्ट मान के चलते हैं। तो ये वाला तो वर्टिकल कंपोनेंट्स होता है, वर्टिकल कंपोनेंट है फोर्स का, ठीक है। और वर्टिकल कंपोनेंट हमेशा ध्यान रखना साइन से होगा, sine theta, F sine theta, F sine theta होगा ये। अब कह रहे हैं साइन थीटा क्या है बेटा? ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हैं। क्या है ये? ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस एंगल को मेजरमेंट करने के लिए होते हैं ये ट्रिग्नोमेट्रिक जो फंक्शंस हैं, ठीक है बेटा। इधर वाला जो कंपोनेंट जो होगा फोर्स का वो कौन सा होगा बेटा? साइन से कॉस होता है, तो इसके जो परपेंडिकुलर जो होगा ना इस वर्टिकल कंपोनेंट के, ये वाला होगा बेटा हमारा कौन सा? Horizontal, horizontal component, horizontal component of force, horizontal component of force. और वो जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जो, जो फोर्स जो होगा वो क्या होगा dear students? F cos theta होगा। क्या होगा बेटा? F cos theta. ध्यान रखना, थोड़ा सा यहाँ पर कैलकुलेशंस चल रही हैं, इलेवेंथ क्लास की हैं, थोड़ा सा कंसेप्ट आप ध्यान रखना। मैंने क्या बताया कि जब भी कोई भी वेक्टर क्वांटिटी, कोई भी वेक्टर क्वांटिटी हो, अगर वो इंक्लाइंड कर रही है इन ए प्लेन के अंदर, इंक्लाइंड करती है इन ए प्लेन के अंदर, अगर वो इंक्लाइंड करती है तो डियर स्टूडेंट्स वहाँ पर उस वेक्टर क्वांटिटी के क्या होते हैं? रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स कंसीडर की जाते हैं। मतलब उसके दो इफेक्ट होते हैं, एक तो वर्टिकल वर्टिकल डायरेक्शन में भी उसका इफेक्ट होता है, उसको वर्टिकल कंपोनेंट बोलते हैं, जिसको हम साइन, साइन ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन से लेंगे। और जो हॉरिजॉन्टल जो इफेक्ट जो होगा वो कौन सा होगा बेटा?
कॉस थीटा वाला होगा। कौन से वाला होगा? कॉस थीटा वाला होगा। कौन सा? कॉस थीटा। तो अब मैं अगर मैं वर्क डन का फॉर्मूला लिखूं, अगर मैं अब मैं वर्क डन का अगर मैं फॉर्मूला लिखूं, अगर मैं यहाँ पर वर्क डन का फॉर्मूला लिखना चाहूँ तो वर्क डन का क्या फॉर्मूला बनेगा डियर स्टूडेंट्स? अगर मैं यहाँ वर्क डन का फॉर्मूला लिखूँगा तो work done, work done by किसके द्वारा होगा बेटा? Work done by F cos theta, work done by F cos theta. ठीक है बेटा, एफ कॉस थीटा। मैं बताऊँगा आपको क्या होता है आगे चल के अभी ये, ठीक है, क्या होगा बताना मुझे। मैंने क्या बताया था कि डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन के अलोंग जो फोर्स है वो, वो फोर्स कंसीडर करना है आप लोगों को। तो डिस्प्लेसमेंट तो उधर डायरेक्शन में है, तो इस फोर्स का कौन सा कंपोनेंट है डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन के अलोंग? F cos theta. तो वर्क डन यहाँ कौन से कंपोनेंट से होगा बेटा? एफ कॉस थीटा से होगा। कौन से से होगा? एफ कॉस थीटा से। तो फोर्स कौन सा लिखा जाएगा, उसका कंपोनेंट कौन सा होगा? एफ कॉस थीटा। ठीक है बेटा, इनटू में, हालाँकि इनटू में नहीं लगा रहा हूँ, यहाँ पर लिखूँगा मैं डिस्प्लेसमेंट कितनी है बेटा? एस है। क्या है? एस। तो एफ कॉस थीटा एस। तो work done W is equal to, work done W is equal to F S cos theta भी मैं लिख सकता हूँ। क्या लिख सकता हूँ? एफ एस कॉस थीटा। ठीक है, कॉस क्या है बेटा? कॉस की वैल्यू आप लोगों को मैं लिखवा दूँगा, टेबल बता दूँगा मैं आप लोगों को क्या टेबल होगी। ठीक है बेटा, जैसे, अ, जैसे मैं आपको बताने वाला हूँ, इस चीज को समझाऊँगा मैं भी आपको। एफ एस कॉस थीटा हो गया, तो ये एक नया फॉर्मूला आया है डियर स्टूडेंट्स, किसका? वर्क डन का आया है। किसका आया है? वर्क डन का। कब आया है ये फॉर्मूला? कब लग, कब लगेगा? जब लगेगा जब डियर स्टूडेंट्स, जब किसी बॉडी पर फोर्स एट एन एंगल लगेगा। When the force is act an angle to the direction of the moving body, या बोल सकते हैं जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में अगर कुछ एंगल हो तब ये फॉर्मूला लगेगा। कौन सा? एफ एस कॉस थीटा बनेगा। कौन सा बनेगा? F S cos theta. तो ध्यान रखना इस चीज को, ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। ठीक है, मतलब क्या है? मतलब ये है कि वर्क डन को हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि work done, uh, hence, hence, hence work done, hence, uh, work done, work is defined as, या work done is defined as, as the product of, as the product of, as the product of, product of force फोर्स कौन सा बेटा, फोर्स कौन सा है, फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट बोल सकते हैं, फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट, ठीक है बेटा। It define the product of force and the displacement and cosine, cosine of angle, cosine of angle between them, ठीक है डियर स्टूडेंट्स, याद रखना इस चीज को, आप नोट कर लेना इन चीजों जो मैं आपको बता रहा हूँ। मैं आपको टेबल भी समझाऊँगा, आप लोगों को टेबल से, अ, टेबल लिखवा दूँगा मैं इसकी, कॉस की क्या टेबल है, क्योंकि देखो अब आप ध्यान से देखो, मान लो अगर, अगर मान लो देखो एक चीज ध्यान से देखना, मान लो ये कोई बॉडी है, इस पर मैंने फोर्स लगाया एफ, कांस्टेंट फोर्स है, एफ सी मैंने मान लिया, तो बॉडी के अंदर डिस्प्लेसमेंट प्रोड्यूस हुई एस, ठीक है बेटा। तो एफ एंड एस के बीच में एंगल कितना है, एंगल कितना होगा यहाँ पे बताना, जिस डायरेक्शन के अंदर, अ, फोर्स लग रहा है उसी डायरेक्शन में बॉडी के अंदर अगर डिस्प्लेसमेंट प्रोड्यूस है तो बेटा यहाँ तो एंगल जो थीटा है वो कितने डिग्री का है, जीरो डिग्री का है। और ध्यान रखना मैं आपको लिखवाऊँगा, हालाँकि कॉस जीरो डिग्री की जो वैल्यू है वो बेटा कितनी है, वो वन है। कॉस जीरो डिग्री की वैल्यू क्या है, वन। अगर कॉस जीरो की वैल्यू वन है तो W is equal to F S cos zero degree, theta की जगह पे क्या लिख दिया, थीटा कॉस जीरो डिग्री बना। कॉस जीरो डिग्री की वैल्यू क्या होती है, वन होती है, ये याद रखनी पड़ेगी, बताऊँगा मैं आप लोगों को। W equal to cos zero की वैल्यू वन, तो डब्ल्यू इक्वल टू क्या आ गया बेटा, एफ इंटू में क्या आ गया, एस आ गया। यही तो मैंने आप लोगों को लिखवाया था, यही तो भाई मैंने शुरुआत में आपको लिखवाया था कि when the constant force is applied, ठीक है, in the direction of the displacement, then the work done is equal to the work done is equal to constant force in displacement because the angle between them is zero degree, angle between them is zero degree. Displacement और उनके बीच में एंगल जीरो है, अगर एंगल जीरो होगा तो कॉस जीरो की वैल्यू क्या होगी बेटा, वन होगी। ठीक है बेटा, I hope आपको ये समझ में आया है। ठीक है बेटा, और मैं एक चीज मैं आप लोगों को बता देता हूं, एक और मैं आप लोगों को टर्म समझा देता हूं। कौन सी टर्म समझाता हूं, work done against gravity, work done against gravity बेटा, work done, work done against gravity, against gravity में क्या फॉर्मूला आएगा, क्या रिलेशन आएगा, उस चीज को और देखो बेटा। ठीक है, देखो क्या बनेगा, देखो बेटा, मान लो अगर मैं इस बॉडी को अगर मैं लिफ्ट करना चाहता हूं, ठीक है बेटा, जैसे मान लीजिए ग्राउंड है, ठीक है बेटा, और ये कोई बॉडी है यहां पर, ठीक है बेटा, ठीक है, अब आपको पता है कि इस वाली बॉडी पर क्या लगेगा बेटा, इस वाली बॉडी का मास अगर मान लूं मैं m है, मास कितना बेटा इस वाली बॉडी का m है, तो अर्थ की जो ग्रेविटी जो रहेगी, अर्थ की जो ग्रेविटी जो रहेगी, फोर्स ऑफ जो ग्रेविटी जो रहेगी अर्थ की, इस बॉडी के अंदर एक एक्सीलेशन प्रोड्यूस करेगी, और acceleration due to gravity g और जो m का जो प्रोडक्ट जो होता है वो इस बॉडी के वेट के क्या होता है, बराबर होता है। तो W is equal to M into में g, ठीक है, तो m into में g लगा, और ये कहाँ लगता है हमेशा, ये हमेशा कौन सी डायरेक्शन में लगता है बेटा, वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन के अंदर, डाउनवर्ड डायरेक्शन के अंदर लगता है। ठीक है बेटा, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूं, अगर मान लो मैं इस बॉडी को लिफ्ट कराना चाहता हूं, अगर मान लो मैं इस बॉडी को लिफ्ट करा रहा हूं, तो लिफ्ट कराऊंगा। लिफ्ट कराने से पहले तो आप लोगों को ये चीज समझ में आनी चाहिए कि इस वाली बॉडी पर क्या लग रहा है बेटा, एक वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है। अगर मैं इस बॉडी को लिफ्ट कराना चाहता हूं वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन में, तो मुझे इस पर इस वेट ऑफ द बॉडी के बराबर एक क्या लगाना पड़ेगा बेटा, एक फोर्स लगाना पड़ेगा। तो इधर डायरेक्शन में मैं इस वाली बॉडी पर एक फोर्स लगाऊंगा इधर डायरेक्शन के अंदर, और ये बॉडी क्या कर जाएगी बेटा, लिफ्ट हो जाएगी। कितनी हाइट कवर करेगी बेटा, कितनी हाइट कवर करेगी बेटा, एच हाइट कवर करेगी। कितनी हाइट कवर करेगी, एच हाइट कवर करेगी। ठीक है, तो आप ध्यान से देखो, अप्लाइड फोर्स क्या है बेटा, एक चीज बताओ, अप्लाइड फोर्स क्या है, अप्लाइड फोर्स, अप्लाइड फोर्स का जो मैग्नीट्यूड है वो किसके बराबर होगा, एम इंटू में जी के बराबर होगा। ठीक है, क्योंकि भाई, क्योंकि इस बॉडी पर वेट ऑफ जो बॉडी लगी है वर्टिकल डाउनवर्ड डायरेक्शन लग रही है। अगर मैं इस बॉडी को लिफ्ट कराना चाहता हूं टू ए हाइट एच, तो डियर स्टूडेंट्स मुझे अप्लाइड फोर्स उतना लगाना पड़ेगा जितना क्या है बेटा, वेट ऑफ द बॉडी लग रही है उस पर। तो मतलब अप्लाइड फोर्स एम इंटू में जी के बराबर है। अप्लाइड फोर्स किसके बराबर है, एम इंटू में जी के बराबर। ठीक है बेटा, एम इंटू में जी के बराबर हो गया अप्लाइड फोर्स का मैग्नीट्यूड। अब मुझे वर्क डन निकालना, तो वर्क डन का फॉर्मूला क्या होता है, अभी बताया था मैंने आप लोगों को। Applied force, applied F A, applied force into में क्या है dear students, applied force into में क्या होगा बेटा, डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट कितनी ट्रेवल कर रहा है बेटा वो, एच डिस्प्लेसमेंट है, तो work done W is equal to F A, applied force कितना है अभी बताया था मैंने किसके बराबर है, एम जी के बराबर, एच हो गया। तो कितना वर्क डन हमें करना पड़ेगा अप्लाइड फोर्स के द्वारा अगेंस्ट ग्रेविटी के, तो ध्यान रखना वो करना पड़ेगा अप्लाइड फोर्स के द्वारा वर्क डन का जो मैग्नीट्यूड जो होगा W is equal to M into में जी इंटू में एच। एच वो है जो हाइट जो कवर्ड जो होगी, G acceleration due to gravity है, और एम मास ऑफ द क्या है बेटा, बॉडी है। ठीक है बेटा, तो I hope आपको ये क्लास समझ में आ गई है। ठीक है बेटा, आप इसको अच्छे तरीके से तैयारी कर लेना, अगर कोई प्रॉब्लम है तो मुझे बता देना बेटा। Thank you so much.